हाँ जी, आपके सामने सबसे पहले एग्जाम को प्रिपरेशन करने के लिए ये स्ट्रेटेजी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। मैं एक से दो पेपर आपके सामने डिस्कस करूँगा कि भैया पेपर कैसा आता है, क्या थ्योरी हमें पढ़ना चाहिए और क्या नहीं पढ़ना चाहिए। हमने टेन ईयर में तो उठा लिया भैया दस पेज बीस पेज का थ्योरी है, आप पूरे में लग गए पढ़ने के लिए। स्ट्रेटेजी देखिएगा। <coughs> सर पहला क्वेश्चन हमेशा आप ध्यान दीजिए, फर्स्ट क्वेश्चन हमेशा पहले चैप्टर से आएगा। तो जो चैप्टर नंबर वन है उसके थ्योरी को तो इग्नोर कर ही नहीं सकते, पढ़ना ही पढ़ना है। और लगभग मल्टीपल टाइमिंग तक रिपीटेड क्वेश्चन होता है। जैसे कि इसके अंदर अगर मैं रिपीटेड क्वेश्चंस की बात करूँ तो सर क्या है repeated question? Financial management explain the scope during the last few आपका decades, discuss the contrast of the silent feature traditional modern approach of the financial management. तो सर इसके अंदर पहला चैप्टर जो है हमारा फर्स्ट, फर्स्ट चैप्टर से, फर्स्ट चैप्टर से ही आपका थ्योरी पूछा जाएगा। फिर चेक करना पड़ेगा, मुझे नहीं पता। तो हमेशा इसी से ही होगा सर। इसके जो मैं कहूँगा कि पहला चैप्टर जो है वो पहला क्वेश्चन पूरा ही थ्योरी होगा मैक्सिमम। ये हो गया हमारा, चलिए ये पार्ट। अब बी पार्ट में क्या कहता है, एक इसने दे दिया और आपका plan, purpose, existing machine, another machine, यानी इसने बी पार्ट 11 नंबर का, 5 नंबर का ये थ्योरी और 11 नंबर का आपको दे दिया इसने क्या sir, capital budgeting. Sir answer को बाद में देखेंगे हम तो। अब फिर से आ जाइए, फिर से wealth maximisation most important theory होता है एफएम के अंदर। What is the meaning of wealth maximisation आता ही आता है हर बार। तो एक वेल्थ मैक्सिमाइज, ये कौन से चैप्टर का है सर? चैप्टर नंबर वन का ही है। इसके बाद फिर कैपिटल बजटिंग का कॉम्बो आ गया। मैं 2018 का पेपर डिस्कस कर रहा हूं। चलिए सर, और इसके बाद आ जाते हैं हम, ये सवाल नंबर था हमारा, अब दो देखते हैं। फिर से आता है what is the capital budgeting and capital budgeting decision irrelevant to the agree comment. एक तो ये पार्ट आ गया, और सर बी पार्ट में आपका सेम आ जाता है कॉस्ट ऑफ कैपिटल, यानी थ्योरी दे दिया कैपिटल बजटिंग का। और ये तो सर ये जो थ्योरी है ना कैपिटल बजटिंग का, ये आपको सिर्फ याद नहीं करना, सिर्फ रीडिंग मारनी है। याद करने वाला थ्योरी कौन सा है? चैप्टर वन। ये रीडिंग मारना है। कैपिटल बजटिंग और कैपिटल बजटिंग डिसीजन क्या है, तो यहाँ पे वही सारे डिसीजन लिखने हैं आपके। एनपीवी में क्या होता है, आईआरआर में क्या होता है, जो हमने समझा है कि एनपीवी अगर ज्यादा आ रहा है, पॉजिटिव ज्यादा है तो बेटर है, पेबैक पीरियड ज्यादा कम आ रहा है तो बेटर है, वही सारी बातें लिखनी है सर। इसके साथ अब देखिए और में भी चल लेते हैं, और में ए पार्ट फिर से आ जाता है, compare the net present value profitability index method, evaluate the budgeting proposal which is better, NPV और इसके दोनों के अलग अलग एस्पेक्ट है, चार नंबर। तो सर थ्योरी चार का मिल रहा है आपको, और प्रैक्टिकल फिर अगेन ग्यारह नंबर का आ गया एमएम अप्रोच, जो कि मैं आज ही आज ही आपको वैल्यू ऑफ फर्म, बहुत बच्चों का डाउट है क्योंकि परसों पेपर है तो आज ही मैं करवाऊंगा इसको। चलिए सर थर्ड क्वेश्चन आते हैं, what do you agree by the problem, how can the resolve, what do you mean by agency problem, how can. तो सर ये जो थ्योरी है ना, ये जो थ्योरी है ये यूनिट फाइव से है, यूनिट फाइव, यानी अगर जो बच्चा थ्योरी याद कर रहा है, पढ़ रहा है ना, तो मैं बोलूंगा यूनिट मतलब पहला और यूनिट फाइव की थ्योरी करिए, बाकी जरूरत नहीं है थ्योरी करने की। और बाकियों के अंदर मैं इंपॉर्टेंट जो बताऊंगा वो करके जाइए बस आप, ठीक है सर। इसके बाद फिर से एक क्वेश्चन आ गया, स्टेटमेंट आपका रिस्क बताना है, prepare the income statement, company also the comment the risk, आपको रिस्क बताना है, किस बेसिस पे बताना है, यहाँ पे गिवन है आपका the following selected information year ended 2016 company X और वाई दे दिया, इसके ऊपर से रिस्क बताना है, डिग्री ऑफ ऑपरेटिंग लीवरेज, यानी ये आपका जो बोला इंपॉर्टेंट है लीवरेज का आया है। कितने नंबर का है सर, ग्यारह नंबर का, बच्चों वाला सवाल है, आप जब करेंगे इसको तो हो जाएगा। अभी हम इसके, और हालांकि ये सारे सवाल आपको पहले आप कर भी चुके हो सोल्यूशन इसके। और में क्या है, what is the consideration time value of money adjustment. इसके बाद फिर से एक और सवाल आ गया, और यहां पे ये सवाल जो आता है net operating income approach value of firm, यानी देख रहे हैं क्वेश्चन कैसा बन रहा है, एक थ्योरी और बड़ा प्रैक्टिकल, चार नंबर की थ्योरी और बड़े वाला प्रैक्टिकल। चलिए सर फोर्थ क्वेश्चन पे आ जाते हैं। एमएम अप्रोच मैक्सिमम टाइम तक लिख लो, एमएम अप्रोच थ्योरी में अगर देखा जाए तो मोस्ट इंपॉर्टेंट रहता है, तो एमएम अप्रोच आएगा, और एमएम अप्रोच दो जगह आता है, एक वैल्यू ऑफ फर्म में भी आता है, एक डिविडेंड डिसीजन में भी आता है, दोनों ही इंपॉर्टेंट है। चलिए सर एमएम अप्रोच का फिर से एक चार नंबर का थ्योरी और बी पार्ट फिर से इन्होंने दे दिया एक आपका प्रैक्टिकल क्वेश्चन डिविडेंड डिसीजन का एमएम अप्रोच का। और मैं क्या दे दिया सर, फिर से इसने बता दिया इंफॉर्मेशन डिविडेंड पेमेंट इक्विवेलेंट, मैं बताऊंगा क्या रहेगा, और फिर से एमएम का एक क्या कर दिया प्रैक्टिकल, यानी डिविडेंड तो सर पंद्रह का आ ही रहा है। पांचवा क्वेश्चन बनेगा यूनिट पांच से ज्यादा से ज्यादा, एक्सप्लेन मिलर और मॉडल, यानी एमएम अप्रोच आ गया कैश मैनेजमेंट का, सॉरी ये अलग है, ये आपका मिलर और मॉडल अप्रोच कैश मैनेजमेंट, यानी पांचवा यूनिट है ये। इसके बाद आपका यहाँ पे रिसीवेबल मैनेजमेंट का आ गया 360 दिन क्रेडिट पॉलिसी। इसके और में क्या आ गया, एक्सप्लेन इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी और following extract annual last year, आपका ये आ गया working capital वाला पार्ट। पहला पेपर देखा हमने, एक दो पेपर जब तक हम देख नहीं लेते तो हम कंक्लूजन पे नहीं जाएंगे, एक पेपर को देख के आप हमेशा नहीं जा सकते। चलिए सर 2018 ये program का पेपर था।
<coughs> जो program के बच्चे उनको भी थोड़ा आइडिया लग जाएगा। पहला paper profit maximisation, wealth maximisation मैंने बोला था, इंपॉर्टेंट थ्योरी रिपीट हो गया। इसके बाद आपका यहाँ पे आ जाता है क्या, आपका time value of money. Borrowing 10 lakh रुपए किया, कहता है कि सर 10 लाख लिया है और revocation of house and being दो इस तरीके से इंस्टॉलमेंट पे करेंगे तो बताना है। मैं सिर्फ और सिर्फ पैटर्न डिस्कस कर रहा हूं, कौन सा क्वेश्चन में क्या लिखना है नहीं लिखना वो बाद में चर्चा करेंगे उसकी। फिर आ गया इसके और में how the difference between the accounting profit which better of the आपका कैपिटल बजटिंग, ठीक है सर। इसके फिर से एक आ गया हमारा थ्योरी। अब दूसरा क्वेश्चन हमेशा कैपिटल बजटिंग करेगा, ध्यान रखिएगा। Explain the discounting cash flow technique, evaluate capital budgeting. मैं बड़ी सीधी सी बात बोलूं ना, इसमें से अगर आपको प्रैक्टिकल और जितनी बातें मैं क्लास में करता था वो सारी बातें अगर याद है तो आप थ्योरी लिख सकते हो। अगर वो बातें याद नहीं है ना तो जितने मर्जी बार आप थ्योरी आप पढ़ लीजिए, हर बार सेम रिपीट नहीं होता, थोड़े चेंजेस कर देते हैं। जैसे यहाँ आ गया explain the discounting cash flow technique to evaluate capital budgeting proposal. तो सर डिस्काउंटिंग का कैसे इस्तेमाल करते थे, आईआरआर निकालने के लिए काम करते थे, एनपीवी निकालने के लिए काम करते थे, वो बताना है सर। बी पार्ट में अगेन कैपिटल बजटिंग। चलिए सर और में देख लेते हैं, और में एक पूरा 15 नंबर का कैपिटल बजटिंग आ गया, यानी सर यहाँ ट्रेंड चेंज हो गया। पहले हर बार थ्योरी और प्रैक्टिकल था, यहाँ पे पूरा 15 नंबर का एक क्या दे दिया इसने प्रैक्टिकल। हालाँकि ये क्वेश्चन भी हम कर चुके हैं। चलिए तीसरे क्वेश्चन में 7 नंबर का क्वेश्चन क्या आया, weighted average cost of capital, और इसके हिसाब से आया हुआ है हमारा, यानी WACC cost of capital. A part कहता है explain the arbitrage process capital value of firm में, ये भी मैंने डिस्कस किया, दोबारा भी मैं बताऊँगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। बोला ना एमएम का थ्योरी दो जगह है सर, एक है डिविडेंड डिसीजन में, एक है हमारा value of firm. Value of firm में ये आर्बिट्रेज है, वहाँ पे डिविडेंड डिसीजन का मॉडल है, इंपॉर्टेंट है सर। आ गया। इसके बाद सर यहाँ पे डब्ल्यू ए सी सी दिया और में, तो यानी सर यहाँ पे देखा जाए तो तीसरा क्वेश्चन हमारा ये था, इसके और में क्या दिया एग्जामिनर ने, अगेन वैल्यू ऑफ फर्म का क्वेश्चन दे दिया। ये, ये हमारा लीवर्ड फर्म और अनलीवर्ड फर्म वाला क्वेश्चन है, और ऑपरेट सॉरी ऑपरेटिंग लीवरेज का ये दे दिया। और इसका ए पार्ट कहाँ गया, ए पार्ट कहता है ईबीआईटी वाला, यानी that is practical, और बी पार्ट भी प्रैक्टिकल। यानी आपके पास क्वेश्चन ऑप्शन में आ रहा है कि आपको 15 नंबर का पूरा क्वेश्चन चांसेस है कि मिल जाए। चार क्वेश्चन है, चार क्वेश्चन में तो तीन क्वेश्चन ऐसा मिलेगा जिसके अंदर आपको पूरा क्वेश्चन 15 नंबर का अटेम्प्ट करने का मौका मिलेगा। रह गया पहला क्वेश्चन 15 का आएगा ही आएगा चैप्टर नंबर 1 से। अब रह गया एक क्वेश्चन जो 4 से 8 नंबर का थ्योरी है, जिसके लिए आपको कितनी मेहनत करना चाहिए वो देखना होगा।
चलिए सर, इसके बाद और में क्या कहता है, गॉर्डन मॉडल डिविडेंड डिसीजन का अजम्पशन बताइए, हम अजम्पशन भी पढ़ चुके हैं, सारी चीजें थ्योरी। और इसके बाद फिर से ये आ गया पांचवा क्वेश्चन आ गया अगेन क्या सर, अगेन आ गया कैपिटल, working capital का। और इसके और में आ जाता है थ्योरी, कैश बजट क्या है, क्रेडिट पॉलिसी क्या है, री ऑर्डर पॉइंट ऑन इन्वेंट्री यानी ईओक्यू की री ऑर्डर क्वांटिटी क्या है। अगले पेपर को और थोड़ा डिटेल में करते हैं, बीकॉम के अंदर का है। पहला क्वेश्चन अगेन वेल्थ मैक्सिमाइजेशन, मैंने बताया वेल्थ मैक्सिमाइजेशन प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन तो छोड़ना ही नहीं है क्वेश्चन, एक थ्योरी तो वैसे ही मैंने बता दिया। आगे आ गया आपका क्या, एक छोटा सा टाइम वैल्यू ऑफ मनी का क्वेश्चन, यानी दस, आठ नंबर और सात नंबर ये रेशो। और मैं देखिए again measure the financial manager disc financial manager, ये भी क्वेश्चन रिपीट पहले चैप्टर से ही है, यानी जो थियोरेटिकल है। अगला फिर से आ गया क्या आपका एक छोटा सा पार्ट, यानी देख रहे हैं आप पहला जो क्वेश्चन बनाने का इनका टेक्निक है ना, वो बना रहे हैं किससे सर, पहला चैप्टर ले लेते हैं और पह-, पहले यूनिट में से बेसिकली फोकस करना, पहला क्वेश्चन फर्स्ट यूनिट को प्रेफर कर रहे हैं। फर्स्ट यूनिट में क्या है, टाइम वैल्यू ऑफ मनी और थ्योरी। और टाइम वैल्यू ऑफ मनी आप जानते ही हो कि पंद्रह नंबर का सवाल आ ही नहीं सकता, तो क्या आएगा, दस का थ्योरी पांच का, इस तरीके से रेशो रखेंगे। दूसरा क्वेश्चन दूसरा यूनिट कैपिटल बजटिंग का ही आएगा और इसमें से पंद्रह नंबर के सवाल आने के पूरे संभावना है। दूसरा क्वेश्चन आ गया सर डायरेक्ट, ये पंद्रह नंबर का सवाल पूछा गया कैपिटल बजटिंग का। इसके और में भी सीधा सीधा आठ नंबर, इसके और में जो था वो सीधा सीधा आपका पूरा पंद्रह नंबर का एक क्वेश्चन, एक में आठ का और एक सात का पूछ लिया। When do you NPV IRR conflict making in the capital budgeting, explain the example. तो मैं अभी आंसर पे नहीं जाऊंगा। यानी सर अब दूसरे क्वेश्चन की बात करें, जिसने थ्योरी नहीं पढ़ा कैपिटल बजटिंग का, दूसरा क्वेश्चन प्रैक्टिकल में बहुत अच्छी कमांड कर लिया तो कर लेगा, थ्योरी छोड़ देगा। और ये थ्योरी भी कोई बड़ी थ्योरी नहीं है, इसी में से ही पूछा जाएगा आपका। यानी यूनिट टू को क्वेश्चन नंबर टू पे रिस्ट्रिक्टेड किया गया, यहीं से थ्योरी पूछा जाएगा, यानी वही प्रैक्टिकल वही थ्योरेटिकल। तीसरे पैटर्न में डब्ल्यू ए सी सी, यानी तीसरा क्वेश्चन हमेशा यूनिट नंबर थ्री से आएगा, जिसके अंदर है लीवरेज, जिसके अंदर है वर्किंग कॉस्ट ऑफ कैपिटल, जिसके अंदर है ईबीआईटी, जिसके अंदर है वैल्यू ऑफ फर्म। सर तीसरा क्वेश्चन अगेन आ जाता है किससे सर, ये आ गया हमारा कॉस्ट ऑफ कैपिटल डब्ल्यू ए सी सी। एक बार इसका भी रिवीजन लगा लेंगे हम। और इसके बी पार्ट में आता है define the leverage and different type of leverage, sir operating leverage, combined leverage, financing leverage. और में क्या आ गया सर, और में दो कंपनी दे दिया पी एंड क्यू, और प्रॉफिट इंटरेस्ट सब दे दिया, एम एम अप्रोच का value of firm arbitrage A part. और सर बी पार्ट में क्या दिया इसने, <coughs> और का बी पार्ट कहां है, बस एक ही क्वेश्चन था पंद्रह में। यानी सर यहाँ पे भी आपका थ्योरी का स्कोप चला गया। आप पूछेंगे ना पेपर में सर थ्योरी कितने नंबर का, मैं बोलूँगा पचास नंबर का आएगा। पूछेंगे प्रैक्टिकल कितने का आएगा, मैं बोलूँगा साठ नंबर का आएगा। तो सर 110 का पेपर आएगा क्या? नहीं। पहला क्वेश्चन में थ्योरी है लेकिन मैं प्रैक्टिकल कर रहा हूँ, थ्योरी नहीं है। सेम पहला, सॉरी मैं दूसरे क्वेश्चन में प्रैक्टिकल कर रहा हूँ, तीसरे क्वेश्चन में भी मैं क्या कर रहा हूँ, प्रैक्टिकल कर रहा हूँ, थ्योरी नहीं है लेकिन थ्योरी आपको दिया जाता है ताकि आप उसको लिख पाओ अगर लिखना है तो। अब चौथे क्वेश्चन में देखिए पंद्रह नंबर का सीधा प्रैक्टिकल आ जाता है। अजम्पशन आ गया हमारा रेट गॉर्डन मॉडल का, एक ये प्रैक्टिकल है और एक ये भी प्रैक्टिकल, आप ध्यान से देखें तो ये भी क्या है हमारा प्रैक्टिकल, पूरा पूरा पंद्रह नंबर का प्रैक्टिकल, यानी तीन क्वेश्चन पूरे प्रैक्टिकल में निकाल लोगे। और में चले जाओगे तो सर हाँ थोड़ा सा थ्योरी आ गया आपका, what do mean by the state dividend policy, explain the method of maintain stability of the payment of dividend, क्या मेथड्स हैं, ये भी आ गया आपका जो और में। बी पार्ट में क्वेश्चन नंबर जो था आपका सेम, ए पार्ट में हमारा आ गया प्रैक्टिकल और बी पार्ट में ये आ गया। आगे चलते हैं सर, क्वेश्चन पांच, हमेशा ये working capital से बनाया जा रहा है, कितने नंबर का सर, पंद्रह नंबर का। इसके और में पॉइंट में थ्योरी आते हैं ऐसे, कैश बजट, रीऑर्डर पॉइंट, तो ये सारे थ्योरी किसके हैं सर, पांचवें यूनिट का। यानी कुछ एग्जामिनर का पैटर्न समझे तो वो बना रहे हैं पेपर, यूनिट वन पहला क्वेश्चन, यूनिट टू दूसरा क्वेश्चन, यूनिट थ्री तीसरा क्वेश्चन, यूनिट फोर चौथा क्वेश्चन, यूनिट फाइव पांचवा क्वेश्चन। सर यूनिट वन में थ्योरिटिकल है ज्यादा, यूनिट वन की थ्योरी पढ़नी चाहिए। यूनिट टू के अंदर थ्योरिटिकल नहीं है, कैपिटल बजटिंग ज्यादा वेटेज प्रैक्टिकल का रखता है, तो सर ज्यादा फोकस प्रैक्टिकल पे होगा, यूनिट टू के थ्योरी पे नहीं रखेंगे। यूनिट थ्री में वैसे ही इतने सारे प्रैक्टिकल चैप्टर है तो वो भी प्रैक्टिकल फोकस होगा। यूनिट फोर में आपका जो है डिविडेंड का चैप्टर है और थ्योरी भी इसमें दो तीन क्वेश्चन है एक पेज का, आप बुक भी उठा के देखिएगा, कहीं भी उठाइएगा। तो सर यूनिट फोर का थ्योरी, थ्योरी पढ़ना है हमें और, और यूनिट फाइव के अंदर प्रैक्टिकल थ्योरी दोनों है। तो सर मैं अगर अप्रोचेस पे जाऊँ तो यूनिट टू और थ्री के अंदर मैं थ्योरी को थोड़ा कम तवज्जो दूँगा, लेकिन हाँ एक बार रीडिंग जरूर मार लूँगा। चलिए सर अगला पेपर देखते हैं, 2019 बीकॉम ऑनर्स कहता है how can you incorporate risk capital budgeting. अब इसने क्या करा, यहाँ पे सीधा क्वेश्चन उठा के मार दिया किससे, कैपिटल बजटिंग, यानी पहला क्वेश्चन और इसके साथ प्रैक्टिकल भी किससे आ गया, कैपिटल बजटिंग का, यूनिट टू दिया उठा के इसने। इसके बाद क्रिटिकल आपका पेबैक मेथड और इवेल्युएट द प्रोजेक्ट, फिर कैपिटल बजटिंग, यानी पहला ही क्वेश्चन इसने किसका दे दिया, यूनिट टू से उठा के।
अब देखिए question number two, what do you understand by agency problem, यानी ये यूनिट नंबर फाइव का है। Prepare income statement financial common, sir यहाँ पे दे दिया डिग्री ऑफ ऑपरेटिंग लीवरेज, यानी दो क्वेश्चन हो गए हमारे जो इसके और में आया ना, आ, और तो देखा ही नहीं हमने, और भी देख लिया, ठीक है। चलिए अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पे, यानी फर्स्ट सर प्रैक्टिकल में निकल गया, टू भी प्रैक्टिकल में निकल गया, यूनिट चेंज किया। Three, discuss the different approaches financial working capital, चलो ये थ्योरी आ गया। फॉलोइंग इंफॉर्मेशन सेटलमेंट स्वास्तिक का, और ये आ गया हमारा रिसीवेबल मैनेजमेंट का, यानी यूनिट पाँच उठाया तीन पे। What is the difference motive of holding cash, ये भी पाँचवें यूनिट का और में, और ये भी पाँचवें यूनिट का। Economic order quantity, frequently quantity, ये भी ठीक है। चौथा क्वेश्चन देख लेते हैं सर। फोर्थ क्वेश्चन यहाँ पे दे दिया इसने, किससे, कॉस्ट ऑफ कैपिटल। मैं ये बताना चाहता हूँ कि यूनिट के ऑर्डर चेंज करें। पहला क्वेश्चन कैपिटल बजटिंग, दूसरा क्वेश्चन working capital, पांच, पहला क्वेश्चन दूसरे यूनिट से उठाया, दूसरा क्वेश्चन पाँचवें यूनिट से उठाया, और ये क्वेश्चन नंबर कौन सा चल रहा है सर, क्वेश्चन चार, चार तीसरे यूनिट से उठा लिया, कौन सा, वो वैल्यू ऑफ फर्म वाला था, कॉस्ट ऑफ कैपिटल वाला था जो था, ठीक है। चलिए आपका बिहेवियर जस्टिफिकेशन एमएम अप्रोच जो मैं बता रहा था कि क्या, हाँ, आपका हाइपोथेसिस क्या क्या चीजें हैं वो चीजें हो गया। यूनिट किससे उठाया, एनओआई अप्रोच। अब सर चौथे क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, पांचवा क्वेश्चन आ गया, चौथा हो गया ना, पांचवा डिविडेंड डिसीजन, पांचवा किससे आ गया, डिविडेंड डिसीजन। और, और में देखिए तो यहाँ पे आ गया discuss the maintain dividend decision. अब यहाँ पे एग्जामिनर ने क्या किया हुआ है 2018, ये रेगुलर का है कॉरेस्पॉन्डेंस का, ये देख लेते हैं। बहुत बच्चे ना मेरे से इंपॉर्टेंट पूछते हैं तो मैं उसी इंपॉर्टेंट पे, अब इस क्वेश्चन में प्रैक्टिकल ज्यादा है और थ्योरेटिकल क्या है, कम है। पेपर का पैटर्न क्या हो गया पूरा का पूरा चेंज, 2019 नवंबर में आया। इसके बाद के पेपर तो कूड़ा ही है, 20 और 21 का तो है ही नहीं भाई, आपके हिसाब से नहीं है, कोई उस पैटर्न को मत फॉलो करना। आगे आ जाते हैं, एक और पेपर देखते हैं सर, ये था ऑनर्स, अब आ जाते हैं एक और पेपर में, हाँ 2019 तक का। यानी ओवरऑल देखा जाए सर थ्योरी को अटेम्प्ट करने का और पढ़ने का क्या तरीका है एफएम में। सर यूनिट नंबर वन, एक मिनट, आंसर आ गया आपका उसका, आ गया ना, हाँ जा सकता। यूनिट नंबर वन सर इसके थ्योरी जरूर पढ़िए। यूनिट नंबर टू सर क्या है ये, कैपिटल बजटिंग।
सर कैपिटल रफली लिख रहा हूं मैं, कैपिटल बजटिंग, इसमें से प्रैक्टिकल प्रॉब्लम को ज्यादा से ज्यादा आप प्रैक्टिकल क्वेश्चन को ज्यादा से ज्यादा न्यूमेरिकल क्वेश्चन को वेटेज दीजिए ज्यादा से ज्यादा। इसके थ्योरी को रीड आउट मारिए, एनपीवी क्या होता है फटाफट पढ़ लीजिए, ठीक है ना। इसको क्या देना है आप, अगर आप टेन ईयर उठाएंगे तो टेन ईयर के अंदर अब थ्योरी की हम बात करें तो बच्चे क्या कर रहे हैं, थोड़ा सा स्ट्रेटेजी गलत फॉलो कर रहे हैं और वो कम नंबर के पीछे ज्यादा भागने की कोशिश कर रहे हैं। मुझे लगता है जिससे कि आपका शायद प्रैक्टिकल क्या हो जाए, खराब हो सकता है। अरे चलिए सर, बच्चे क्या कर रहे हैं, बच्चे कर रहे हैं थ्योरी। ये पहला चैप्टर है थ्योरी, सर इसे पढ़ना ही पड़ेगा आपको और सारे थ्योरी को आपको रीड मारना पड़ेगा, मैक्सिमाइजेशन प्रॉफिट, वेल्थ मैक्सिमाइजेशन, ये सभी पढ़ना पड़ेगा, इसमें कोई ऑप्शन नहीं है और सारे एग्जाम में आए हुए हैं। हम आ जाते हैं, पहला पेज पढ़ा हमने, What do agency problem content resolve. अब पहले चैप्टर को जब आप पढ़ेंगे ना तो जितने भी क्वेश्चन है इसमें मान के चलो पंद्रह नंबर आपके पक्के हो जाते हैं। क्या क्या पढ़ना है वो भी बता देंगे। दूसरा कैपिटल, कैपिटल बजटिंग। अब बच्चे क्या कर रहे हैं, कैपिटल बजटिंग को पढ़ने लग रहे हैं। What is the different from profit, explain the आपका इन्वेस्टमेंट डिसीजन मेकिंग, इन्वेस्टमेंट में क्या है, चलिए ये भी पढ़ेंगे बच्चा, ये भी पढ़ेगा। अभी मैं सेकंड चैप्टर थ्योरी, अब सेकंड चैप्टर थ्योरी में वो बहुत ज़्यादा टाइम लगाया जा रहा है, लगाया जा रहा है, लगाया जा रहा है, लगाया जा रहा है। सेकंड चैप्टर ही चल रहा है अभी हमारा थ्योरी का, जबकि सेकंड चैप्टर आप देखेंगे ये फॉर्मूले वॉर्मूले ही हैं, बस आपने नजर मारना है सेकंड चैप्टर के अंदर। मैं एक दिन एग्जाम के हिसाब से बता रहा हूं, जिन बच्चों ने पहले पढ़ लिया, याद कर लिया, बहुत अच्छी बात है, उनके लिए तो कोई टेंशन ही नहीं है। चलिए सर, देख रहे हैं कितना बड़ा दूसरा चैप्टर है, चल ही रहा है। आप कितना टाइम इसमें इन्वेस्ट कर दोगे आप समझ सकते हो। ये दूसरा चैप्टर चल रहा है और बच्चे अब जाके दूसरा चैप्टर खत्म हुआ। आप दूसरे चैप्टर के थ्योरी पे फोकस्ड हो जाओगे। कितने पेज मिल गए, बहुत सारा, मानता हूं एग्जाम में आए हुए हैं, लेकिन इसमें दो हज़ार अस्सी, अ, उन्नीस सौ अस्सी के भी पेपर के क्वेश्चन डाल दिए हैं।
तो दूसरा चैप्टर आपको फोकस होना है प्रैक्टिकल, थ्योरी में सिर्फ रीडिंग लगनी चाहिए। पहले चैप्टर की बात करूँ थ्योरी, हाँ आप लिख के देखना जरूर, बारह पंद्रह क्वेश्चन है और बहुत सारे क्वेश्चन आपको समझ में आ जाएगा। चलिए सर अब तीसरे की थ्योरी की बात करते हैं। अगेन तीसरा चैप्टर जो है, यानी तीसरे यूनिट की बात करें हम, unit number three sir, unit number three के अंदर चार चैप्टर है sir. Cost of capital, cost of capital के बाद आगे है ईपीएस, आगे है लीवरेज, और आगे है हमारे पास एक और वैल्यू ऑफ फर्म। तो सर इसके अंदर प्रैक्टिकल के स्कोप ज्यादा है, लेकिन अब देखो इसका थ्योरी बात करते हैं, रिटेन अर्निंग क्या है, अब पढ़े, रीडिंग करना है। आपका तीसरा यूनिट प्रैक्टिकल से भरमार है, तो एग्जामिनर जो है वो प्रैक्टिकल के ऑप्शन में जाएगा। ये भी आपका थ्योरी का ही पार्ट चल रहा है, एग्जाम्पल मांगा हुआ उन्होंने। देखिए आप तीसरे यूनिट के थ्योरी में कितना टाइम लगा देंगे जिससे आपका नुकसान है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तीसरा यूनिट चल रहा है सर, अब खत्म हुआ। कितना पढ़ रहे हैं तीन तीसरे यूनिट में थ्योरी, इतना सारा। जबकि तीसरे यूनिट को आप ध्यान से समझे तो वहां प्रैक्टिकल की वेटेज ज्यादा है और कुछ एक क्वेश्चन ही रिपीट हो रहा है। क्या क्वेश्चन रिपीट हो रहा है कि आपका एम एम अप्रोच क्या है, आर्बिट्रेज प्रोसेस, और क्या रिपीट हो रहा है सर वहां पे रिपीट हो रहा है कि आपका लीवरेज के तीनों लीवरेजेस को समझा दीजिए, ऑपरेटिंग लीवरेज, फाइनेंसिंग लीवरेज, ये बस ये दो से तीन क्वेश्चन जो है बार बार रिपीटेड मोड पे चल रहे हैं, बार बार ये रिपीटेड मोड पे है। नमस्ते। अरे तो बार बार ये रिपीटेड मोड पे चल रहा है, ठीक है। चलिए सर अब डिविडेंड डिसीजन, हाँ ये चैप्टर आप, ये भी प्रैक्टिकल है, यूनिट नंबर चार, यूनिट नंबर चार सर ये भी फुल्ली प्रैक्टिकल है। तो why we are wasting time to learn theory, इसके अंदर से थ्योरी क्या पढ़ना है मैं बता देता हूं। What do you mean by the, एक ये पहला क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट आएगा तो यही आएगा। आ जाते हैं सर अगले पे। दूसरा explain the determine dividend policy firm, जी नहीं बहुत बार आया हुआ है, छह सात आठ नौ, लेकिन ऑप्शन में आया हुआ है ये, <coughs> लिखते भी जाइएगा मैं बताता जाऊंगा। डिविडेंड रिटेंशन ये भी इंपॉर्टेंट नहीं है सर।
Explain the Gordon model decision, बिल्कुल अजम्पशन, ये इंपॉर्टेंट है, एट्थ क्वेश्चन आप टिक भी करते जाइएगा। और एक इसके अंदर स्टेबिलिटी ग्रोथ ऑफ डिविडेंड का एक क्वेश्चन आता है जो कि वो भी इंपॉर्टेंट है, जो कि अभी पीछे गया था पेपर में। तो सर चौथे चैप्टर को भी जब मैं करूँगा तो मैं किस पे फोकस रहूँगा? प्रैक्टिकल पे, और थ्योरी के एक दो क्वेश्चन हम पढ़ लेंगे, रीडिंग। पाँचवें चैप्टर में देखिए, पाँचवें चैप्टर में इंपॉर्टेंट बताऊँ तो कैश मैनेजमेंट की थ्योरी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसका प्रैक्टिकल आने के चांसेस कम रहते हैं और इसके अंदर से कैश मैनेजमेंट की थ्योरी आने के चांसेस ज्यादा है, तो कैश मैनेजमेंट को ज्यादा आप प्रेफर करोगे। और सर, और सर, और सर, जो कि ये सारे देखोगे तो कैश मैनेजमेंट के क्वेश्चंस हैं। हालाँकि working capital हमने क्लास में कर लिया, थ्योरी का जितना था पूरा चैप्टर खत्म कर लिया था। ये सारा आपका कैश मैनेजमेंट है। रिसीवेबल मैनेजमेंट के अंदर ये what do mean by operating cycle, वैसे इसका पार्ट नहीं है, आप इसमें से यानी पाँचवें यूनिट को आप थ्योरी थोड़ा अच्छे से पढ़ना। ये आ गया इन्वेंट्री, ईओक्यू, ये सिंपल सी चीजें हैं। तो यानी मैं थ्योरी पढ़ने की बात करूँ तो यूनिट नंबर जो हमारा पाँच बनता है, सर यूनिट नंबर पाँच कौन सा है, मैंने यहाँ पर रफली लिखा है, बहुत बार मैं इन चीजों को एक्सप्लेन कर चुका हूँ कौन से यूनिट में क्या चैप्टर है। पाँचवें यूनिट में से थोड़ा थ्योरी को ना आप प्रायोरिटी जरूर देना, वो भी कौन सा चैप्टर सर, कैश बजट। और सर थ्योरी अगर पाँचवें चैप्टर का आपको कई बच्चों को हो सकता है मे भी समझ में नहीं आ रहा है कैश बजट का कौन सा थ्योरी है, नहीं है, एफएम की बुक है आपके पास, उसमें से आप पांचवा चैप्टर निकालिए, मतलब पाँचवें यूनिट में कैश बजट निकालिए, उसके हिसाब से करिए। तो ओवरऑल थ्योरी पढ़ने का तरीका आपका ये होना चाहिए, यानी हम यूनिट नंबर वन के थ्योरी को प्रायोरिटी देंगे और इसको करेंगे, और यूनिट नंबर फाइव के थ्योरी को थोड़ा प्रायोरिटी देंगे। यूनिट नंबर टू के थ्योरी को ओनली रीडिंग करना है, क्वेश्चन देखना है और उससे रिलेटेड आंसर देखना है। यूनिट नंबर थ्री का क्वेश्चन देखना है, आंसर देखना है। यूनिट नंबर फोर का क्वेश्चन देखना है, आंसर। इतना ज्यादा आपको नहीं करना क्योंकि ये प्रैक्टिकल बेस है। अब बात करते हैं सर, कुछ बच्चे हिंदी मीडियम के भी हैं, कुछ बच्चे इंग्लिश मीडियम के हैं। बच्चों ने क्या करा है कि इंग्लिश मीडियम चूज कर लिया है और पहले हिंदी मीडियम के थे, उनको थ्योरी लिखने में थोड़ी दिक्कत होती है इंग्लिश मीडियम में। मैंने जो क्लास में समझाया है वो सारी बातें याद है, लेकिन उसको how to represent in English language on paper वो पीछे हट रहे हैं। तो एग्जामिनर का कहना है कि सर आपने मीडियम कोई भी चूज किया हो डजेंट मैटर, आपके पास पेपर जब आए तो आप हिंदी में करिए या इंग्लिश में करिए, आपकी इच्छा है। लेकिन हाँ, प्रैक्टिकल सारा इंग्लिश में होगा और थ्योरी सारा आपका पूरा इंग्लिश में होना चाहिए या पूरा हिंदी में। ऐसा नहीं कि एक थ्योरी आपने इंग्लिश में कर दी और एक हिंदी में, तब गलत माना जाएगा पेपर आपका। पूरा थ्योरी आप हिंदी में भी अटेम्प्ट कर सकते हैं। ये उन बच्चों के लिए थोड़ा सा अच्छी से इंफॉर्मेशन मानी जाएगी जो बच्चे इसको नहीं कर रहे थे। अब पहले बताइए पेपर में अब मुझे क्या करवाना है रिवीजन में आपको। देखो कैपिटल बजटिंग कर लिया, एक आध क्वेश्चन और देख लेंगे। आ, एक क्लास में शाम को भी रिकॉर्ड करूँगा और उसके लिए मैं करवा दूँगा आपको क्या सर, वैल्यू ऑफ फर्म वाला पूरा चैप्टर अच्छे से, जो बच्चे बोल रहे हैं traditional approach, net income approach, NOI approach, वो पूरा करा दूँगा अच्छे से। एक कॉस्ट ऑफ कैपिटल में डब्ल्यू ए सी सी के अंदर बच्चे बोल रहे हैं sir market value, book value, इसमें कंफ्यूजन है, रिटेन अर्निंग, एक वो करा दूँगा अच्छे से। मेरे पास दो चैप्टर कराने के स्कोप है आज से कल तक के बीच में। परसों तो आपका एग्जाम ही है, हाँ परसों है या उससे अगले दिन है? तीस, उससे अगले दिन है, तो परसों तक। तो मेरे पास दो से तीन दिन में सिर्फ यही स्कोप बचता है कि मैं आपका करवा पाऊँ चैप्टर रिवीजन में। टाइम वैल्यू ऑफ मनी अभी हुआ है, कैपिटल बजटिंग हो गया है, और तीसरा यूनिट मैं सोच रहा हूँ, कोशिश कर रहा हूँ रिवाइज हो जाए। लीवरेज मेरे हिसाब से किसी बच्चे को जरूरत नहीं है। हाँ, वैल्यू ऑफ फर्म की जरूरत है। डिविडेंड पॉलिसी मैं नहीं मानता कि जरूरत है, बड़ा सिंपल चैप्टर है, जाइए देखिए और करिए। working capital टेस्ट भी लिया था आपने, रिवाइज भी कर लिया होगा। working capital सिंपल सा है। कैश बजट करके जरूर, चैप्टर सारे करके जाने हैं। आपके पास आज तारीख क्या है मेरे ख्याल सत्ताईस, सत्ताईस पूरा दिन है, अट्ठाईस पूरा दिन है, उनतीस पूरा दिन है और तीस को पेपर है। आज आप प्रैक्टिकल को पूरा खींचिए, कल थोड़ा टाइम थ्योरी, थोड़ा टाइम प्रैक्टिकल, और परसों भी थ्योरी और प्रैक्टिकल दोनों अप्रोच करना है। आप थ्योरी वाले पोर्शन को जब लगे ना कि बोर होने लग गए, क्या चैप्टर नहीं गया, मैं ये कहूँगा कि पर्सनली आपने अगर एक, एक सब्जेक्ट और भी बीच में प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग आ रहा है मेरे ख्याल दो तारीख को, अगर आपने पहले से प्लान कर रखा है तो वेल एंड गुड है, नहीं तो सर दोनों को लेके चलोगे तो फिर कहीं ना कहीं दिक्कत आ जाएगी आपको। अब बताइए आप जितने भी बच्चे लाइव में हैं जुड़े हुए, बताइए आप लोगों की कोई भी और समस्या है थ्योरी से रिलेटेड, तो मैंने किस यूनिट को बोला है ज्यादा पढ़ने के लिए, यूनिट फोर और यूनिट फाइव के थ्योरी को। सर वैल्यू ऑफ फर्म में डाउट है, मैंने कहा अभी कि मैं दोबारा करा दूँगा। सर वैल्यू ऑफ फर्म में डाउट बिल्कुल करा देंगे हम। Sir I have sent doubt yesterday already, okay मैं अभी चेक करूँगा। कैपिटल बजटिंग डाउट कब लोगे? कैपिटल बजटिंग का डाउट दीपक दीपक आज शाम को आपको टाइम दे देंगे अलग से। program का भी ऐसा ही होगा, program का भी अदिति टाइम है, जब आएगा तो हम कुछ देखेंगे, एक बार ऑनर्स के पेपर को थोड़ा देखेंगे और इवेल्युएट। हाँ बिल्कुल पेपर का पैटर्न लगभग यही रहता है। क्लियर क्लियर क्लियर। बताइए किसी बच्चे को डाउट है तो मेरे हिसाब से जो आपका टाइम, मेरा एक ही मोटिव था इस क्लास को, इस वीडियो को बनाने का, कि जो आपका टाइम है ना वो उन थ्योरी को पढ़ने में ज़्यादा से ज़्यादा चला जाता जिसका इतना इंपॉर्टेंस नहीं है। अब मैं आज जाके देखिए, मैं जो है एक जो आप चैप्टर कह रहे हैं सर, क्योंकि मैं सुबह सात बजे से क्लास तो ले ही रहा हूँ बैक टू बैक, बहुत सारे पेपर भी चलते हैं, तो अभी मैंने आपको ये समझा दिया। मैं शाम को सेम टाइम साढ़े सात बजे आज आऊँगा और मैं रिकॉर्डिंग भी करूँगा और क्लास भी लूँगा, और उसके वहाँ पे मैं आपको वैल्यू ऑफ फर्म वाला ट्रेडिशनल अप्रोच वाला पूरा का पूरा क्वेश्चन मैं करवा दूंगा उस टाइम पे। उस टाइम पे पूरा चैप्टर आज ही खत्म हो जाएगा। कल मैं कोशिश करूंगा कॉस्ट ऑफ कैपिटल पूरा खत्म करने के लिए, ठीक है। आज का मैंने टाइमिंग आपको बता दिया है शाम का। अब कुछ थ्योरी है, अभी मैं बैठ के सिस्टम पे जो हाईली इंपॉर्टेंट थ्योरी है, जैसे एमएम वाला ज़्यादा है, वेल्थ मैक्सिमाइजेशन ज़्यादा है, आपका कैश बजट के अंदर दो तीन क्वेश्चन ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाते हैं, या एनपीवी को डिफाइन करिए ज़्यादा बन जाता है, तो वो कम से कम दस से बारह मैं सेलेक्टिव क्वेश्चन निकाल लूंगा जो एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है कि आपके एग्जाम में आएंगे थ्योरी के। वैसे तो थ्योरी आप पढ़ोगे, बाकी उसमें से भी कुछ हाईली इंपॉर्टेंट है जिसको आप थोड़ा सा एक बार अगर रह गया हो तो उसे पढ़ के जरूर जाइएगा। तो आज मैं उसको वीडियो बना के या फिर मैं आपको पीडीएफ फॉर्मेट में डाल दूंगा उसको, ठीक है। और उसके थ्योरी को भी थोड़ा बहुत मैं एक्सप्लेन करता जाऊंगा, सर मैं एमएम में ये ये बोला था, ताकि आप लिख पाओ। सर आईआरआर में कितना डिफरेंस आ सकता है? आईआरआर में आपका पॉइंट थ्री परसेंट फोर परसेंट तक का डिफरेंस चलेगा, पॉइंट थ्री परसेंट फोर, कई बार एक परसेंट का भी आ जाता है, बाकी ऐसा कोई बड़ी बात नहीं है। बुक और सॉल्व में हाँ मैंने बताया जो डिफरेंस है, आप एक बार भेजिए और बुक का भेजिए, मैं बता दूंगा फाइन ठीक है या नहीं है। ज़्यादा नहीं आएगा मैं बोल दूं तो, जैसे कि हमारा बुक में दे रखा है फोर्टीन पॉइंट फाइव, तो आपका मे बी फोर्टीन पॉइंट नाइन आ जाए और मे बी आपका फोर्टीन पॉइंट वन आ जाए, इतना डिफरेंस चलेगा। हाँ आपका इस एक्सट्रीमली डिफरेंस आ रहा है, फोर्टीन के जगह एटीन आ रहा है, तब तो गलत है सर आपका। Retain earning cost of capital के डाउट, ठीक है वर्षा, मैंने कल तक का आपका टाइम मुझे आज शाम को, और इवन दो मुझे दिन में भी टाइम मिला तो दिन में आके मैं रिकॉर्ड कर लूँगा, आप लोगों को डिस्टर्ब नहीं करूँगा। आप अपनी स्टडी पे फोकस करिए। आप ये मान के चलिए आपको आज वैल्यू ऑफ फर्म का और कॉस्ट ऑफ कैपिटल पूरी कोशिश, वैल्यू ऑफ फर्म का तो मैं गारंटीड करता हूँ कि आज आपको वीडियो मिलेगा हर हाल में। बाकी अगर कॉस्ट ऑफ कैपिटल पॉसिबल हुआ तो मैं आज ही रिकॉर्ड कर दूंगा, आपको डिस्टर्ब नहीं होना लाइव क्लास में आके, आपको वीडियो मिलते ही मैं वॉइस एसएमएस डाल दूंगा कि आपका आ गया है।
डाउट सेशन के लिए बच्चे कह रहे हैं सर डाउट सेशन कल है 28, परसों है 29। 29 में पूरे टाइम पे क्लास एक भी नहीं लूंगा, सिर्फ ऑनर्स वाले बच्चों के लिए मैं डाउट के लिए बैठा रहूंगा कॉल्स पे। उस दिन मैंने सारी क्लासेस अपनी कैंसिल कर दी है, चाहे कोई भी सेमेस्टर का हो। उस दिन मैंने सिर्फ आप लोगों के लिए टाइम रखा है डाउट का। मैं टाइमिंग कितने से कितने तक अवेलेबल होऊंगा उस दिन 29 को मैं डाउट सेशन रखूंगा आपका लगभग 10 के बाद, 10 तारीख को थोड़ा सा काम है 10 बजे तक, उसके बाद पूरे टाइम 10 बजे रात तक आपका डाउट सेशन रहेगा, चाहे आपका किसी भी चैप्टर से रिलेटेड है। लेकिन हाँ, डाउट भेजने का तरीका क्या रहेगा, मेरे पास कई बार वो पेपर मैं लेके जाऊंगा, वैसे तो 10 ईयर कोशिश करूंगा कि मैं पीडीएफ फॉर्मेट में या कैसे भी 10 ईयर और कैलकुलेटर अपने साथ रखूं, और जाऊंगा मतलब मैं कहीं थोड़ा आउट ऑफ स्टेशन भी जा रहा हूं तो, लेकिन आपके, आपको उससे कोई मतलब नहीं है, आपके डाउट सॉल्व होंगे। आप जो भी क्वेश्चन कर रहे हैं ना, तो जो बुक में था आप कंफ्यूज हो जाते हैं ये कैसे है, एक बार अपना भी सॉल्यूशन करिए जो मैंने सिखाया है, उसके बाद उसमें से मार्क करके मुझे व्हाट्सएप पे टैग करिए ताकि मैं दोनों को पढ़ लूं, डिफरेंस है, मैं और उसे समझा पाऊं, मेरे लिए थोड़ा आसान हो जाएगा। ठीक है, चलिए सर, कहना है कि सर 17 18 16 और 94 डिफरेंस आ रहा है। नहीं इतना तो चलेगा दीपक, 17.19 और 16.94 क्या डिफरेंस है, वो तो चलेगा। ये तो देखो पॉइंट चार का ही डिफरेंस हुआ, चलेगा इतना। एलिना 10 ईयर आपको नियर बाय शॉप से लेना पड़ेगा और वहां से मैं कहूंगा, अब देखिए कम टाइम है, आप नियर बाय शॉप से, आप ज़्यादा कॉस्टली है नहीं, आपको 100 रुपये का राउंड मिल जाता है, वो लेना होगा। बाकी मैंने बुक्स की पीडीएफ डाली हुई है और इसके भी मैं कोशिश करूंगा कि मैनेजमेंट से बात करूं और थ्योरी थ्योरी के नोट्स, बट वो डाउनलोडेबल नहीं होगा किसी भी एंगल से। वर्षा मार्केट वैल्यू, मैं वही चीज कह रहा हूँ, काफी बच्चों के इसमें कॉन्फ्लिक्ट आए कॉस्ट ऑफ कैपिटल में मार्केट वैल्यू बुक वैल्यू, तो उसको एक पूरा स्ट्रक्चर बना के एक आपके सामने रख दूंगा सो that आपको क्रिस्टल क्लियर हो गया सर ये करना है, ठीक है, उसके हिसाब से मैं कर दूंगा। चलिए फिर मैं शाम को 7:30 बजे मिलता हूं आपसे, और 7:30 बजे फिर हम करेंगे, क्या करेंगे सर, हम करेंगे कॉस्ट ऑफ 7:30 से चाहे 10 बज जाए, कितने भी बज जाए, जब तक आपका वैल्यू ऑफ फर्म पूरा ख़त्म नहीं कर देता तब तक मैं कंटिन्यू उसको लेके चलूँगा क्लास को, क्योंकि मेरा सारा फोकस आपके ऊपर है इस टाइम पे। जिसके एग्जाम सबसे पहले होते हैं उसी के ऊपर मेनली फोकस रहता है, और ये होना भी चाहिए क्योंकि प्रायोरिटी बेस पे आपके ही एग्जाम रहेंगे। ठीक है, चलिए सर, और कुछ बच्चे यूट्यूब पे भी रहते हैं तो ये वीडियो मैं यूट्यूब पे भी अपलोड कर दूँगा, और यूट्यूब के भी बच्चों के लिए थ्योरी के नोट्स तो एटलीस्ट मैं अवेलेबल करवा दूँगा। टेन ईयर ले रखा होगा, उससे आप ढूंढ ढूंढ के आप लिख सकते हैं। और मेरी कोशिश रहेगी कि शाम को जो मैं रिवीजन करवाऊँ वो दोनों जगह अगर होपफुली मैं लाइव जा पाऊँ यूट्यूब वाले बच्चों के लिए भी तो मैं चला जाऊँगा। कैपिटल बस्टिंग मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है आप सभी को भी। एक आध क्वेश्चन जो उसमें कसर रह गया हो, पूरे वीडियो लेक्चर्स वो दे रखे हैं, आप मुझसे पूछ सकते हैं उसका। चलिए मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास के अंदर, यानी आज शाम को ही। <coughs> ठीक है, क्लियर हो गया कैसे पढ़ना है आपको? अभी तो ईडी की तैयारी करो आप, आप में तो टाइम है, चार पाँच दिन की छुट्टी है इसमें।
दो थ्योरी के सब्जेक्ट
ईडी और
और ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट।
अगर ईडी नहीं करा तो बड़ी दिक्कत हो जाएगी आपको। कैसे दिक्कत हो जाएगी? हेलो
एडवाइजरी देता है निफ्टी ऑप्शन में श्योर शॉट इंट्राडे कॉल। जी हाँ, निफ्टी ऑप्शन में श्योर शॉट इंट्राडे कॉल, जिसमें डेली सिंगल कॉल में आपको मिनिमम टेन थाउजेंड का प्रॉफिट मिलेगा।
हेलो, हम्म, नहीं मैं अभी काम कर रहा हूँ,
हेलो हो गई कितना टाइम लगेगा?
मेरे को छोड़ दो, मेरे टाइम का छोड़ ही दो आप।
खाना कब खाने आओगे?
हाँ ना, आप सिर्फ जो बोल रहे हो चावल का बना दो, अंडे का मेरा कुछ कंफर्म नहीं है, खाऊँगा कि नहीं खाऊँगा, मेरा पेट सही नहीं है।
तो चावल खाओगे? नहीं चावल
हाँ जो भी होगा खा लेंगे ना।
नहीं तो हम तो अभी मैगी बना के आ रहे हैं।
क्या नहीं, आप मैगी खाइए, मैं भी खा नहीं सकता।
क्या खाओगे ये बताओ।
आपने बोला था रोटी, आपने बोला था वो रोटी बनाऊँगी, रोटी बना दो और आप अपना सरदर्दी खत्म करो।
हम जब हमको ठीक नहीं लग रहा, हम अपना आराम आराम से करते हैं।
हाँ तो रोटी बना के हटाओ ना आप। हाँ
रोटी अंडा भुजिया बना के रख दे।
अंडे का भुजिया मत बनाओ, रोटी बना के छोड़ दो, अंडे का भुजिया जैसा होगा मैं भी खुद बना लूँगा वो। अरे आपको मैंने जितना बोला है उतना करो ना, मैं किससे खाऊँगा, सब्जी लाना है, टमाटर लाना है, प्याज लाना है, वो मैं ले लूँगा नीचे से।
दर्द को कितना फोन में पूछेंगे दर्द दिमाग में चला
तो आप सिर्फ रोटी बनाने का है रिस्पॉन्सिबिलिटी लो ना, फिर आप परेशान होते रहते हो फालतू में नेसेसरी।
हाँ तो बोलोगे तो हम छिलका ही बना देंगे।
अबे तो नहीं, हमको नहीं चाहिए गरम, गरम के चक्कर में बासी भी नहीं मिलता है मेरे को, ठीक है। तो मेरे को गरम के चक्कर में नहीं पड़ना, आपके पास टाइम अवेलेबल है, आप बना के अपना छुट्टी करो ना, क्यों उसमें फालतू में पड़ रहे हो गरम।
तो वही बना दें।
हाँ बस, हाँ बना के छोड़ दो आप उसको बस।
कितना?
तीन बना दो, ज्यादा क्या खाऊँगा।
तो मैं बोल रहा था, आवाज़ क्यों नहीं आ रही भाई?
पेपर की सीरीज।
हेलो हेलो, हाँ आ रही है, आ रही है। कौन से कंपनी? तो अभी कोई आया ही कहाँ है? अभी कोई आया ही नहीं है ना।
हालाँकि working capital के तो एटीन आ रहा है।
अभी कोई आया कहाँ है, सब छुट्टी पे अभी तो।